हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel online Navya academy में। तो दोस्तों, आज आपके साथ एक नया वीडियो लेके आया हूं जो कि आपके पास हिस्ट्री का वीडियो होने वाला है और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो आपके पास होने वाला है, जहां पे हम बात करेंगे भारत के प्रमुख ऐतिहासिक लड़ाइयाँ जो थी इनके बारे में आज आप यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। सभी युद्धों की लिस्ट आपके सामने है और इनको हम एक एक करके देखेंगे कब कौन सा युद्ध हुआ था और कब किस युद्ध का क्या परिणाम हुआ था। तो इन सभी के बारे में आज यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो के साथ अंत तक ज़रूर बने रहिएगा क्योंकि वीडियो थोड़ा सा आज लंबा होने वाला है, क्योंकि सारे युद्धों के बारे में मैं आज आप पे आपके पास यहाँ पे आपको यहाँ पे नॉलेज देने वाला हूँ और पढ़ाने वाला हूँ। वीडियो को आप शेयर ज़रूर करें और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जो भी वीडियो ऐसे अपलोड करता हूँ सबसे पहले आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं आज के इस वीडियो के प्रमुख तथ्यों के बारे में। तो पहला युद्ध है आपके पास दसराज्ञ युद्ध। दसराज्ञ जो युद्ध हुआ था ये, यानी कि दसरा की जो युद्ध हुआ था ये परुष्णी नदी, यानी कि तत्कालीन जो नाम था या ऋग्वैदिक कालीन नाम जो था इस नदी का परुष्णी नदी है। वर्तमान में इसको हम रावी नदी के नाम से जाने जाते हैं जानते हैं। परुष्णी नदी के तट पर राजा सुदास और दस राजाओं के बीच हुआ था, जिसमें राजा सुदास जो था वो विजयी हुआ था। इस युद्ध का जो वर्णन जो हमें वो ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। अगला है हाइडे स्पीसीज का युद्ध। हाइडे स्पीसीज का युद्ध लगभग 326 ईसा पूर्व माना जाता है, 326 बीसी माना जाता है, जो कि सिकंदर और राजा पोरस के, पंजाब के राजा पोरस के बीच हुआ था। हाइडे स्पीसीज का युद्ध। हाइडे स्पीसीज का युद्ध जो था वो वितस्ता नदी, यानी कि ऋग्वैदिक कालीन नाम वितस्ता नदी, वर्तमान नाम इसका है झेलम नदी। तो वितस्ता या झेलम नदी के तट पर युद्ध हुआ था, जिसको हम हाइडे स्पीसीज युद्ध के नाम से जानते हैं, जिसमें सिकंदर की विजय हुई थी। तीसरा युद्ध जो था वो कलिंग का युद्ध था। कलिंग का युद्ध जो था वो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था, जो कि अशोक और कलिंग के राजा के बीच हुआ था। यह युद्ध जो था वो कहते हैं कि धौली पहाड़ियों या दया नदी के तट पर हुआ था। जो कलिंग जो था वो वर्तमान जो भी प्रेजेंट टाइम में हम कह सकते हैं कि उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के का जो उत्तरी हिस्सा है उसको कलिंग राज्य जो उसमें बसा हुआ था, जो कि एक सामंती राज्य था। इस युद्ध में अशोक ने भारी नरसंहार किया और इस युद्ध में अशोक की जीत भी हुई थी। तो भारत इतिहास की सबसे घातक और सबसे बड़ी लड़ाई जो है वो कलिंग युद्ध के नाम से जानी जाती है। इस युद्ध का मुख्य कारण जो था वो मौर्य साम्राज्य का विस्तार करना था। ठीक है, तो ये जो लड़ाई हुई थी वो बहुत ही बड़ी लड़ाई थी, जिसके बाद कहते हैं कि यहाँ पर ढाई लाख से अधिक सैनिक जो थे वो मारे गए थे। जिसके बाद अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ और उसने युद्ध न करने की शपथ ली, जिसके बाद उसने बौद्ध धर्म अपना लिया था। अगला आता है तराइन का प्रथम युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानबे में हुआ था, जो कि मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था।
पृथ्वीराज चौहान और जयचंद दोनों दोस्त थे और दोनों ने एक साथ मिलकर मोहम्मद गौरी का सामना किया था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी, ऐसा कहता है, ठीक है। अब ऐसे भी माना जाता है कि जब जयचंद की पुत्री का स्वयंवर हो रहा था या विवाह हो रहा था तो उसकी जो पुत्री जो थी वो पृथ्वीराज चौहान की प्रेमिका थी, ठीक है। तो पृथ्वीराज चौहान ने भरे मंडप में या भरी सभा में क्या करता था, जयचंद जयचंद की पुत्री को उठा लिया था। जयचंद की पुत्री को मंडप से या कह सकते कि स्वयंवर से उठा लिया, जिस कारण से जयचंद जो था वो पृथ्वीराज चौहान से नाराज़ हो गया, जिसके बाद इनकी दोस्ती दुश्मनी में बदल दी। इसका फ़ायदा उठाया मोहम्मद गौरी ने और से फिर तराइन के द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गौरी जो था वो पृथ्वीराज चौहान यानी कि जयचंद जो था वो मोहम्मद गौरी के साथ मिल गया और फिर इन्होंने या युद्ध किया तराइन का द्वितीय युद्ध जो कि मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था, जिसमें मोहम्मद गौरी के साथ मैंने बताया आपको किसने दिया था, जयचंद ने दिया था, जो कि हुआ था ग्यारह सौ बयानबे में। अब पृथ्वीराज चौहान तो वैसे ही कमज़ोर हो गया था कि उसका दोस्त जयचंद जो था वो मिल गया था पृथ्वी मोहम्मद गौरी के के साथ, तो जिसमें पृथ्वीराज चौहान की हार हुई थी और इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान मारा गया था। लेकिन इस बात का अच्छे से पता था मोहम्मद गौरी को। मोहम्मद गौरी जानता था कि जयचंद जो था मूर्ख है, ये तो अपने दोस्त का साथ छोड़ सकता है, तो मेरा साथ छोड़ सकता है, तो इसका फिर से उसने क्या किया, तीसरा जो नेक्स्ट युद्ध हुआ वो चंदावर का युद्ध हुआ। चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को भी मार दिया और जयचंद का जो गहड़वाल वंश जो था उसको भी अपने राज्य में मिला दिया। अगला युद्ध आता है खतौली का युद्ध। खतौली का जो युद्ध हुआ था वो 1518 में हुआ था। 1518 में खतौली का युद्ध हुआ था, जिसमें राणा सांगा और इब्राहिम लोदी के बीच युद्ध हुआ था, जिसमें राणा सांगा विजयी हुआ था। अगला आता है पानीपत का प्रथम युद्ध, खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध और घग्गर का युद्ध, ठीक है। तो इन चारों के लिए आपके पास एक ट्रिक है, ये चारों जो युद्ध है वो बाबर के द्वारा लड़े गए हैं और चारों में बाबर ने जीत हासिल की है। इसके लिए ट्रिक ये है कि 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चल दिया, 29 में घर गया और 30 में मर गया, ठीक है। ये ट्रिक है। 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चल दिया, 29 में घर गया और 30 में मर गया। 26 मतलब 1526 में पहला युद्ध यानी कि पानीपत का युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध, जो कि पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। लोदी वंश के शासक इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जहां पर इब्राहिम लोदी को मारकर बाबर ने भारत पर मुगल वंश की स्थापना की थी। सत्ताईस यानी कि सत्ताईस में खाना खाने के पंद्रह सौ सत्ताईस में खानवा का युद्ध, जो कि बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था, जिसमें राणा सांगा की पराजय हुई थी। बाबर इस युद्ध में फिर से जीता था। मैंने पहले बताया कि चारों युद्ध जो थे वो बाबर के द्वारा जीते गए, ठीक है।
पंद्रह सौ अट्ठाईस अट्ठाईस में चल दिया, अट्ठाईस में चल दिया मतलब पंद्रह सौ अट्ठाईस में चंदेरी का युद्ध। पंद्रह सौ अट्ठाईस में चंदेरी का युद्ध बाबर और मेदिनी राय के बीच हुआ था, जिसमें बाबर विजयी हुआ था। उनतीस में घर गया, यानी कि पंद्रह सौ उनतीस में घाघरा का युद्ध या घग्गर का युद्ध जो था पंद्रह सौ उनतीस में लड़ा गया था, जो कि बाबर और अफगानों के बीच लड़ा गया था, जिसमें बाबर विजयी हुआ था। तीस में मर गया, यानी कि पंद्रह सौ तीस में बाबर की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, इसी बीच में एक और युद्ध होता है पंद्रह सौ इकतीस में देवरा का युद्ध। देवरा का युद्ध जो था, देवरा का युद्ध पंद्रह सौ इकतीस में होता है, जिसमें देवरा के युद्ध में जो हुमायूं जो था, हुमायूं और सूर शासक शेरशाह सूरी के बीच माना जाता है युद्ध। ठीक है, तो इसमें हुमायूं विजयी हुआ था और फिर शेरशाह सूरी का पुत्र को जो था मुगलों के लिए सेवा में उनको रखा गया था। इसी बीच शेरशाह सूरी ने अपनी सेना को सका को संगठित किया और फिर उसने मुगल साम्रा मुगल साम्राज्य पर आक्रमण किया, जिसको हम युद्ध का नाम है चौसा का युद्ध, जिसको हम चौसा के युद्ध के नाम से जानते हैं। चौसा का युद्ध जो था वो 25 जून 25 जून पंद्रह सौ उनचालीस को हुआ था। 25 जून पंद्रह सौ उनचालीस को चौसा का युद्ध हुआ था, जो कि शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ था। शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुए इस युद्ध के बारे में अगर बात करें तो इसमें हुमायूं जो था इसकी हार हुई थी और शेरशाह सूरी इसमें जीत गया था। दूसरे इसके बाद फिर दूसरा जो युद्ध हुआ था, दूसरा युद्ध होता कन्नौज का युद्ध। कन्नौज का युद्ध युद्ध जो था वो था 1540 में, यानी कि 17 मई 1540 में युद्ध हुआ था, जिसको बिलग्राम के युद्ध के नाम से भी जानते हैं कन्नौज के युद्ध को। ये युद्ध भी शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ था। ठीक है, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ था। इस युद्ध में फिर से हुमायूं की हार हुई और हुमायूं कहते हैं इस बार अपनी जान बचाकर भागा था और घोड़े समेत ये नदी में कूद गया था। ठीक है, तो यही युद्ध जो था वो बिलग्राम के युद्ध के बाद जो था, यानी कि कन्नौज के युद्ध के बाद हुमायूं जो था वो सिंध चला गया था। सिंध चला गया और यहाँ पर उसने घुमक्कड़ की तरह पंद्रह वर्षों तक अपना जीवन व्यतीत किया। ठीक है, इसी बीच उसने वहाँ पर यानी कि जो अपने आध्यात्मिक गुरु जो थे, यानी कि उसका भाई जो था हिंदाल, ठीक है, हुमायूं का भाई जो था हिंदाल, ठीक है, हुमायूं की कमी रही। हुमायूं ने क्या किया था कि अपने पिता के आदेश पर, जैसे बाबर ने कहा था उसने वैसे ही अपने भाइयों को, जैसे कि कामरान हो गया, हिंदाल हो गया, ठीक है, और मिर्ज़ा अस्करी जो था, उसने क्या किया अपने राज्य का अलग अलग भाग बांट कर अपने भाइयों में बंटवारा कर दिया। ये उसकी एक सबसे बड़ी कमी रही है और इसलिए शेरशाह सूरी को उस पर जीत भी मिली थी। ठीक है, तो अपने किसने क्या किया कि अपने भाई इसके हिंदाल का जो आध्यात्मिक गुरु था, जो कि फारस का निवासी था, आ, सिया मीर बाबा दोस्त, या हम कह सकते हैं कि मीर अली अकबर जामी, कि उसकी पुत्री जो थी हमीदा बानो बेगम से उसने पंद्रह सौ इकतालीस में निकाह किया और बाद में इसी से अकबर का जन्म हुआ था। ठीक है, कन्नौज के युद्ध के बाद की ये कहानी है। तो उसमें फिर इसी बीच में उसने अपनी यहाँ पर एक पूरी सेना को यहाँ पर उसने संगठित किया, अपनी एक सेना बनाई, फिर से दोबारा हुमायूं ने एक सेना बनाई थी यहाँ पे, और फिर अपनी एक सेना पूरी संगठित करके उसने सरहिंद के युद्ध में, सरहिंद का युद्ध जो था वो पंद्रह सौ पचपन में हुआ था।
1555 में। सरहिंद का युद्ध जो था वो पंजाब का सूर शासक जो था, ठीक है, पंजाब का सूर शासक और हुमायूं के बीच हुआ था। अब यहाँ पे क्या हुआ था कि ये युद्ध, युद्ध जो था, जो सरहिंद का युद्ध जो था, ये पंजाब का सूर शासक जो था और पंजाब का सूर शासक सिकंदर जो था, ठीक है, तो हुमायूं ने उसको पराजित किया था। तो यहाँ पे जो दो लोगों के बीच जो लड़ाई हो रही थी, कह सकते हैं कि उसमें तीसरे यानी कि हुमायूं ने उसका फ़ायदा उठाया था। 1556 में फिर इसने पंद्रह सौ छप्पन, पंद्रह सौ पचपन के युद्ध में इसने भाग लिया सरहिंद के युद्ध में, और यहाँ पर उसने पंजाब यानी कि सूर शासक जो था सिकंदर को पराजित किया था। अब ये हुआ पॉसिबल कैसे? 1540 में हमने पढ़ा कि कन्नौज का युद्ध हुआ था। 1545 में उसका सबसे बड़े दुश्मन यानी कि शेरशाह सूरी जो सबसे बड़ा दुश्मन था उसकी मृत्यु हो गई थी। कालिंजर यानी कि बिलग्राम शेरशाह जो था, बिलग्राम के युद्ध में जो था, ठीक है, उसके बाद जो था यानी कि 1545 में कालिंजर अभियान के दौरान जो था, तो उस समय शेरशाह सूरी की मृत्यु हो गई। अब हुमायूं की पता चला कि सबसे बड़ा तो दुश्मन तो उसका ख़त्म हो गया है, तो उसने 1555 के युद्ध में फिर से उसने अटैक कर दिया सूर वंश पर, ठीक है, सूर शासक सिकंदर को पराजित कर उसने फिर से दिल्ली की गद्दी पर बैठ गया। इसके बाद सरहिंद का युद्ध जो था, इसके बाद दूसरा युद्ध आता है पानीपत का युद्ध। पानीपत का दूसरा युद्ध जो आता है, पानीपत का दूसरा युद्ध जो था सत्रह जून, सत्रह जून पंद्रह सौ छप्पन को हुआ था। सत्रह सौ जून पंद्रह सौ छप्पन को द्वितीय युद्ध जो था पानीपत का अकबर और रहीमों के बीच हुआ था, जिसमें अकबर जो था वो विजयी हुआ था, ठीक है। अगला हम यहाँ पे बात करते हैं तालीकोटा का युद्ध। तालीकोटा का युद्ध कह सकते हैं या राक्षस तंगड़ी का, या हम बोलते हैं बन्नी हट्टी का युद्ध। तो ये जो युद्ध जो हुआ था वो तेरह जनवरी को हुआ था, तेरह जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ को ये युद्ध हुआ था। तो युद्ध जो था वो अब यहाँ पे क्या था कि विजयनगर साम्राज्य जो था, विजयनगर साम्राज्य के अगेंस्ट यानी कि उसके विरुद्ध जो थे कुछ दक्षिणी राज्यों ने अली आदिल शाह का साथ दिया था, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी कमजोरी यही रही है कि अपने घर के लोगों ने ज़्यादातर यहाँ पर धोखे किए हैं, इसलिए बाहरी लोगों ने यहाँ पर शासन किया है, ठीक है। तो अली आदिल शाह का जो साथ जो था दक्षिणी राज्यों में, जैसे कि बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा, बीदर, इन के यहाँ के राजाओं ने अली आदिल शाह का साथ दिया और एक पूरी सेना संगठित यहाँ पे बनी जिसने विजयनगर साम्राज्य पर अटैक किया, आक्रमण किया, जिसके बाद यहाँ पर विजयनगर साम्राज्य का पतन हो गया था पंद्रह सौ पैंसठ में। विजय साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य वही है जो कि हमने पढ़ा, पहले भी पढ़ा है, तेरह सौ छत्तीस में इसकी स्थापना की गई थी हरे और बुक्का नामक दो भाइयों के द्वारा तुंगभद्रा नदी के तट पर, और पंद्रह सौ पैंसठ में इसका अंत यानी कि पतन हो जाता है तालीकोटा युद्ध के साथ ही, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं इसके बारे में। नेक्स्ट है हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी का जो युद्ध जो था वो हुआ था आपका 18 जून 1576 को हुआ था। 18 जून 1576 को युद्ध हुआ था, जो कि महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुआ था और इसमें अकबर की विजय हुई थी।
घरमत का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध और देवराय का युद्ध। घरमत, सामूगढ़ और देवराय का जो युद्ध हुआ था, ये तीनों जो युद्ध हुए थे ये शाहजहाँ के उत्तराधिकारी के लिए हुए थे। ठीक है, शाहजहाँ के उत्तराधिकारी के लिए ये युद्ध लड़े गए थे। तीनों युद्ध जो थे, घरमत, सामूगढ़, देवराय का युद्ध, ये तीनों युद्ध जो थे वो औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच युद्ध लड़े गए थे। अब यहाँ पे हुआ ये था कि सितंबर, कहते हैं कि सितंबर, लगभग सितंबर सिक्सटीन फिफ्टी सेवन, सत्रह सौ सत्तावन के आसपास क्या था कि शाहजहाँ की बीमारी की खबर और मृत्यु की अफवाह, अफवाह, बीमार हुआ था लेकिन उसकी मृत्यु की अफवाह फैल फैल गई थी, तो उनके जो उसके जो पुत्र जो थे उनके बीच उत्तराधिकारी के लिए युद्ध छिड़ गया था। ठीक है, तो उस उसके जो पुत्र जो थे वो जैसे कि सुजा हो गया बंगाल में था, मुराद हो गया गुजरात में, और औरंगजेब जो था उसको दक्कन का क्षेत्र इसको दिया गया था। दारा शिकोह को चाहता था कि शाहजहाँ चाहता था कि दारा शिकोह ही राजा बने, क्योंकि दारा शिकोह जो था वो शाहजहाँ के सभी पुत्रों में सबसे विद्वान था, जो कि भगवत गीता, योग वशिष्ठ उपनिषद, रामायण का जिसने क्या किया था कि फारसी भाषा में उसका अनुवाद किया था। ठीक है, तो इसलिए शाहजहाँ चाहता था कि जो सबसे सूझबूझ या विद्वान जो है वही शासक बने, लेकिन इसका विरोध किया औरंगजेब ने। उसने अपने भाइयों की मृत्यु या उनको अपने भाइयों को मौत की घाट उतार दिया। लेकिन इसी बीच में दारा शिकोह के साथ उसका संघर्ष चला, जिसमें उसका तीन युद्ध हुए हैं, जिसमें घरमत का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध और देवराय का युद्ध। इन तीनों युद्धों में दारा शिकोह को औरंगजेब से हार का सामना करना पड़ा। सबसे पहला आता है घरमत का युद्ध। घरमत का युद्ध पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को अंग्रेज औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच, पहले बताया तीनों उसी के बीच हुए थे, इन दोनों के बीच हुए हैं। सामूगढ़ का युद्ध जो था उनतीस मई सोलह सौ अट्ठावन को अंग्रेज औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में हुआ था। देवराय का युद्ध जो है मार्च सोलह सौ उनसाठ में हुआ था। सोलह सौ उनसाठ में हुआ था। और यहाँ पर क्या क्या था कि दारा शिकोह ने इस्लाम धर्म की अवहेलना कर दी थी, जिस कारण से तीस अगस्त उन्नीस सोलह सौ उनसाठ को, तीस अगस्त सोलह सौ उनसाठ को औरंगजेब ने दारा शिकोह की हत्या कर दी थी। ठीक है, तो ये तीनों जो युद्ध जो थे वो औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच लड़े गए थे। इसके बारे में उत्तराखंड में आपको पढ़ने के लिए मिलता है, उत्तराखंड की हिस्ट्री में पढ़ने के लिए मिलता है कि दारा शिकोह का पुत्र जो था वो सुलेमान शिकोह जो था, उसके बाद वो बाहर यानी कि उत्तराखंड भाग कर आ गया था। ठीक है, तो इसके बारे में मैंने उत्तराखंड वाली वीडियो में आपको बताया हुआ है, फिर कभी इसके बारे में होगा तो फिर से दोबारा डिस्कस करेंगे इसके बारे में। घरमत का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध और देवराय का युद्ध, तीनों युद्ध जो थे वो औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच हुए थे, जो कि उत्तराधिकारी के लिए हुए थे। ठीक है, दारा शिकोह यानी कि शाह बुलंद इकबाल इसको कहा जाता है। ठीक है, तो फिर इसके बाद जो आ, क्या क्या था कि औरंगजेब ने अपने पिता यानी कि शाहजहाँ को भी उसने बंदी बना लिया था, जहाँ पर लगभग कहते हैं शायद सोलह सौ छियासठ में शाहजहाँ की मृत्यु हो गई थी। अगला आता है तिलपत की लड़ाई। तिलपत की लड़ाई जो थी वो 1670 में हुई थी। 1670 में अंग्रेजों और जाटों के बीच हुई थी, सॉरी औरंगजेब और जाटों के बीच हुई थी, जिसमें औरंगजेब की विजय हुई थी। अगला युद्ध आता है खेड़ा का युद्ध। खेड़ा का युद्ध जो था 1707 में हुआ था। 1707 में खेड़ा का युद्ध हुआ था, जो कि ताराबाई और साहूजी के बीच हुआ था। साहूजी और ताराबाई यानी कि मराठाओं के बीच हुआ था। मराठाओं के गृह युद्ध क्या हम बोल सकते हैं इसको। आ, तो ये युद्ध हुआ था जिसमें साहू जी जो थे वो विजयी हुए थे, साहू जी इस युद्ध को जीत गए थे। पालखेड़ा का युद्ध, पालखेड़ा का युद्ध जो था वो सात मार्च सत्रह सौ अट्ठाईस को हुआ था। सात मार्च सत्रह सौ अट्ठाईस को युद्ध हुआ था। ये जो युद्ध जो था वो बाजीराव प्रथम और निजामुल उल निजामुल मुल्क के साथ हुआ था। तो मराठाओं और निजामुल मुल्क के साथ ये युद्ध हुआ था, इसका नेतृत्व जो था बाजीराव प्रथम ने किया था, जिसमें निजामुल मुल्क की विजय हुई थी। और ये जो युद्ध जो था वो मूँगी सिवागांव की संधि के साथ ही समाप्त हुआ था। इसके बाद यहाँ पे आता है पालखेड़ा के बाद एक और युद्ध आता है पानीपत का तृतीय युद्ध। ये जो है सारे के सारे आपके कोशिश की हुई है कि सीरियल वाइज हों, ठीक है। पानीपत थर्ड वॉर, ठीक है, थर्ड वॉर ऑफ पानीपत। तो पालखेड़ा के युद्ध के बाद तीसरे युद्ध पानीपत का तीसरा युद्ध जो आता है। तीसरे युद्ध जो हुआ था वो चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को हुआ था। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था, जहाँ पर मराठाओं का जो मराठाओं का जो सामना जो किया था वो अहमद शाह अब्दाली की संयुक्त सेना के द्वारा किया गया था। तो जिसमें संयुक्त सेना यानी कि अहमद शाह अब्दाली के साथ बहुत सारे जो और भी इसमें हैं उसके साथ मिल गए थे और मराठाओं के साथ जो युद्ध हुआ था तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ में, जिसमें अहमद शाह अब्दाली जो था वो जीत गया था, ठीक है। तो पानीपत की तीसरी लड़ाई जो थी उसमें मराठाओं की जो हार हुई थी और इस हार का को स्वीकार न करने के कारण बालाजी जो थे वो सत्रह सौ इकसठ में उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है, जिनको हम नाना साहब के नाम से भी इनको हम जानते हैं। अगला आता है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था वो सत्रह सौ बयासी में हुआ था। सत्रह सौ बयासी में अंग्रेजों और मराठाओं के बीच हुआ था। जो जो सत्रह सौ बयासी का जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो था वो सालबाई की संधि के साथ ही समाप्त हुआ था। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था वो अठारह सौ तीन से अठारह सौ पाँच के बीच युद्ध हुआ था। जो युद्ध जो था ये अंग्रेजों और मराठाओं के बीच हुआ था और ये युद्ध जो था वो देवगांव की संधि के साथ ये युद्ध भी समाप्त हुआ था। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो था वो 1817 से 1819 के बीच हुआ था। 1817 से 1819 के बीच युद्ध हुआ था, जो कि अंग्रेजों और मराठाओं के बीच हुआ था। इसमें मराठा शक्ति और पेशवा के वंशानुगत पद को क्या कर दिया था, समाप्त कर दिया गया था। यहाँ पे भी मराठाओं की हार हुई थी, ठीक है। और द्वितीय युद्ध जो था वो देवगांव की संधि के साथ समाप्त हुआ था और तीसरे युद्ध में तो पूरी तरीके से मराठा साम्राज्य का ही पतन माना जाता है। वेदरा का युद्ध, वेदरा का युद्ध जो हुआ था वो अंग्रेजों और डचों के बीच सत्रह सौ उनसाठ सेवनटीन फिफ्टी नाइन में हुआ था, जिसमें डच साम्राज्य यानी कि डचों का जो था वो यहाँ पर पतन हो गया था। कर्नाटक युद्ध जो हुए थे वो तीनों जो थे वो उत्तराधिकार के लिए लड़े गए युद्ध जो थे, ठीक है। तो पहला जो युद्ध जो था वो पहला कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस के बीच हुआ था, जो कि ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकारी के जो मुद्दे की यानी कि जो युद्ध जो था ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकारी की लड़ाई जो युद्ध जो था उसी से प्रभावित होकर इसी का प्रभाव जो था वो कर्नाटक युद्ध में देखने को मिलता है। कर्नाटक का जो प्रथम कर्नाटक युद्ध जो था वो एला सापले संधि के साथ ही समाप्त हुआ था। जो एला सापले संधि हुई थी जिसके द्वारा ऑस्ट्रिया का जो उत्तराधिकारी युद्ध जो था समाप्त हुआ था, तो इसी संधि के साथ कर्नाटक का युद्ध भी समाप्त हुआ था। द्वितीय आंग्ल दूसरे द्वितीय कर्नाटक युद्ध, दूसरा कर्नाटक युद्ध जो हुआ था तो कर्नाटक के नवाब और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था।
तो कर्नाटक के नवाब जो थे और फ्रांसीसियों के बीच सत्रह सौ उनसाठ से सत्रह सौ चौवन तक चला, सत्रह सौ उनपचास से सत्रह सौ चौवन तक चला। अब इस युद्ध में क्या हुआ था कि फ्रांसीसी, मैंने कहा कि कर्नाटक के नवाब और फ्रांसीसी के बीच हुआ था, तो फ्रांसीसी गवर्नर था डुप्ले। तो डुप्ले को यहाँ पर बहुत बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा था, जिसके बाद डुप्ले को वापस बुला दिया गया और उसकी जगह पर गोहेडू, गोहेडू को फ्रांसीसी गवर्नर नियुक्त किया गया था। तृतीय कर्नाटक युद्ध जो हुआ था वो सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ के बीच हुआ था। सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ के बीच हुआ था। ये जो, जो युद्ध हुआ था वो सत्रह सौ छप्पन में हुए सप्त वर्ष, सप्तवर्षीय जो युद्ध हुआ था उसी के साथ ही ये युद्ध यानी कि पेरिस संधि जो हुई थी उसके साथ ये युद्ध जो था वो समाप्त हुआ था। अगला आता है प्लासी का युद्ध। प्लासी का युद्ध जो था वो तेईस जून, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को ये प्लासी का युद्ध हुआ था। सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी का युद्ध हुआ था, जिसमें अंग्रेजों और बंगाल के नवाब, ये युद्ध जो था वो अंग्रेजों और बंगाल के नवाब के बीच हुआ था। अंग्रेज की तरफ से रॉबर्ट क्लाइव ने यहाँ पे नेतृत्व किया था और बंगाल के नवाब यानी कि सिराजुद्दौला के साथ युद्ध हुआ था। इस युद्ध में सिराजुद्दौला के सेनापति मीर जाफर ने उनके साथ धोखा कर दिया था, जिस कारण से सिराजुद्दौला को यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा और अंग्रेजों ने प्लासी का युद्ध भी यहाँ पर जीत लिया था। अगला रहा है वांडीवास का युद्ध। वांडीवास का युद्ध जो था वो सत्रह सौ साठ में हुआ था। सत्रह सौ साठ में वांडीवास का युद्ध हुआ था, जो कि अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था। अंग्रेजों और फ्रांसीसी, जहाँ पर अंग्रेजों, अंग्रेजों की अंग्रेजी सेना का नेतृत्व आयरकूट के द्वारा किया गया था और इस युद्ध में फ्रांसीसियों की भी हार हुई थी। इस युद्ध में भी फ्रांसीसियों की हार हुई थी और जो पांडिचेरी सहित अन्य जो आसपास के क्षेत्र जो था वो अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसियों से छीन लिया गया था। अगला आता है बक्सर का युद्ध। बक्सर का युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था, जिसमें अंग्रेजों, अंग्रेजों ने जो एक संयुक्त सेना जिसमें मीर कासिम हो गया और अवध के नवाब से शुजाउद्दौला हो गया और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय शामिल थे। तो अंग्रेजों और संयुक्त सेना जो थे उनके साथ युद्ध हुआ था, जिसमें, जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई थी। और इस युद्ध के बाद यहाँ पर पूर्ण रूप से कह सकते हैं कि सत्रह सौ चौंसठ के बाद पूर्ण रूप से माना जा सकता है कि यहाँ पर भारतीय यानी कि अंग्रेजों का, भारत पर अंग्रेजों का पूर्ण रूप से यहाँ पर शासन स्टार्ट हो गया था। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं इसके बारे में। अब आता है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध यानी कि अंग्रेजों और मैसूर के बीच हुआ था। तत्कालीन शासक हैदर अली, हैदर अली इस समय यहाँ पर शासन कर रहा था। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो था वो सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनसत्तर तक चला था और ये युद्ध में जो था वो मद्रास की संधि सत्रह सौ उनसत्तर, मद्रास की संधि सत्रह सौ उनसत्तर में मद्रास की संधि के साथ ये समाप्त हुआ था। इस युद्ध में अंग्रेजों और हैदर अली में अंग्रेज की, अंग्रेजों की यहाँ पर विजय हुई थी। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो था यह युद्ध भी अंग्रेजों और हैदर अली के बीच हुआ था, जिसमें हैदर अली जो था इस पर काफ़ी चोट आई थी, जिस कारण से हैदर अली सत्रह सौ बयासी में मर गया था। इसकी मृत्यु के बाद टीपू सुल्तान यहाँ पर शासक बना था। लेकिन जो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो था वो मंगलौर की संधि सत्रह सौ चौरासी के साथ इस युद्ध को समाप्त की घोषणा की गई थी। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो था वो अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के बीच हुआ था। हैदर अली का पुत्र टीपू सुल्तान पर यहाँ पर शासक बन जाता है। हैदर अली और टीपू सुल्तान के बीच हुआ था, जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई थी। और तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो था वो श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बयानबे के साथ यह युद्ध भी समाप्त हो जाता है। उसके बाद चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध आता है सत्रह सौ निन्यानवे में, जो कि अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के बीच हुआ था, जिसमें टीपू सुल्तान वीर वीरतापूर्ण लड़ते हुए मारा गया था। ठीक है, अगला युद्ध आपके पास आता है रोहिला युद्ध। रोहिले का युद्ध जो था वो सत्रह सौ चौहत्तर में हुआ था। सत्रह सौ चौहत्तर में रोहिलों और अवध के नवाब शुजाउद्दौला के बीच। देखो एक सिराजुद्दौला था, ठीक है, अब बंगाल का नवाब था सिराजुद्दौला और ये अवध का नवाब है शुजाउद्दौला। ठीक है, रोहिला का युद्ध रोहिलों और न अवध के नवाब शुजाउद्दौला के बीच था, इसमें शुजाउद्दौला जो था वो विजयी रहा था। खुर्दा का युद्ध, खुर्दा का युद्ध निज़ाम और मराठा के बीच हुआ था, जिसमें निज़ाम जो था वो बुरी तरह से पराजित हुआ था और यहाँ पर मराठा की विजय हुई थी। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम जो था अठारह सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है। और अठारह सौ सत्तावन कह सकते हैं कि जब अठारह सौ छप्पन में अंग्रेजों ने क्या कहते हैं कि पुरानी जो बंदूक जो थी ब्राउन बेस के स्थान पर उन्होंने क्या की थी, एक नई राइफल ली थी, एनफील्ड राइफल का उन्होंने प्रयोग किया था। अब उस राइफल में क्या होता था कि कारतूस बना डाले जाते थे, ठीक है, और वो कारतूस जो थे उनको मुँह से खोलना पड़ता था और उन कारतूसों पर गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया जाता था, जो कि क्या है कि इस यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सबसे प्रमुख कारण था। इससे चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, सभी सैनिकों ने प्रयोग करने से मना करता था। यही जो सबसे पहले स्टार्ट हुआ था उनतीस मार्च, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को, अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी में, अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी में ये स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ पर के जो सैनिक जो थे, प्रमुख सैनिक जो था रहा इसका मंगल पांडे, इसने चर्बीयुक्त कानून कारतूसों को काटने से इनकार कर दिया, जिसमें अंग्रेजों द्वारा उसका विरोध किया गया और उसने लेफ्टिनेंट बाग और मेजर ह्यूमन को या ह्यूसन को, ह्यूसन की उसने गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। और जिसके बाद इसको गिरफ्तार, मंगल पांडे को गिरफ्तार कर आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी पर चढ़ा दिया गया था। फांसी पर जब मंगल पांडे को चढ़ाया गया तो फिर ये कानून जो थी यानी कि जो ये क्रांति जो थी वो और भड़क गई और उसने धीरे धीरे पूरे देश में ये आ, आ, कह सकते हैं कि ये क्रांति जो थी वो फैल गई थी। जैसे कि अलग अलग जगह से अलग अलग नेताओं ने या क्रांतिकारियों ने इसका नेतृत्व किया। जैसे दिल्ली से बहादुर शाह जफर ने किया था, कानपुर ने से नाना साहब ने, लखनऊ से बेगम हजरत महल ने, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, इलाहाबाद से लियाकत अली, जगदीशपुर से कुंवर सिंह, बरेली से खान बहादुर खान, फैज़ाबाद से मौलवी अहमद उल्लाह, और फतेहपुर से अजीमुल्ला ने किया था। तो मुस्लिम हिंदू सभी ने इसका विरोध किया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की, लेकिन अंग्रेज़ों ने इसका बहुत दमनपूर्ण तरीके से इसका दमन किया था, इस तरीके को खारिज किया और बहुत ही सारा इसने यहाँ पे पूरा गुस्सा जो था अंग्रेज़ों ने बहुत ही बुरे तरीके से इसका दमन किया, जिसमें अलग अलग जगह जैसे निकलसन, कैंपबेल, हेनरी लॉरेंस, ठीक है, हडसन हो गया, तो इन्होंने अलग अलग जगहों से इस क्रांति को दबाने का प्रयास किया और इसमें ये सफल भी रहे हैं। ठीक है, प्रथम चीन युद्ध, प्रथम चीन युद्ध जो था उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, सॉरी भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। ठीक है, अगला है भारत पाकिस्तान, प्रथम भारत पाकिस्तान युद्ध, प्रथम भारत पाकिस्तान युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था। ठीक है, सत्रह सौ इकहत्तर में द्वितीय दूसरा युद्ध था, उन्नीस सौ इकहत्तर में दूसरे युद्ध भारत पाकिस्तान युद्ध, इसमें भारत की विजय हुई थी दोनों में। आंग्ल नेपाल युद्ध, आंग्ल नेपाल युद्ध जो था वो 1814 से 1816 के बीच हुआ था। अब ये युद्ध जो था जब उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र पर गोरखाओं का, यानी कि गोरखाओं यानी कि नेपाल को, नेपाल जो था, नेपाली गोरखाओं बोल, बोल, बोलते हैं उनको, ठीक है। तो जब उनका शासन यहाँ पे बढ़ता जा रहा था, अत्याचारपूर्ण शासन बढ़ रहा था, तो तत्कालीन श्रीनगर जो पंवार वंश की राजधानी थी, वहाँ के राजा सुदर्शन शाह ने लॉर्ड हेस्टिंग्स जो थे या वॉरेन हेस्टिंग्स से मदद मांगी थी। वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा अपनी सेना को अठारह सौ चौदह में भेजा गया था, जिसके बाद नेपाल के जो गोरखाओं का पूरी तरीके से दमन किया गया और गोरखाओं यानी कि कुमाऊं और गढ़वाल को गोरखाओं के शासन से, अत्याचारपूर्ण शासन से मुक्त कराया गया था अंग्रेज़ों के द्वारा। इसी बीच में नेपाल के जो राजा जो थे, यानी कि नेपाल के सेनापति कह सकते हैं अमर सिंह थापा ने क्या किया, यहाँ पर आत्मसमर्पण कर लिया था। और इसी के साथ संगौली की संधि होती है मार्च 1816 में। मार्च 1816 में संगौली की संधि होती है और जिसके साथ ही संगौली की संधि के साथ ही आंग्ल नेपाल युद्ध जो था वो समाप्त हो जाता है। प्रथम आंग्ल वर्मा युद्ध, प्रथम आंग्ल वर्मा युद्ध जो हुआ था वो 1824 से 1826 तक चला था। 1824 से 1826 तक युद्ध चला था, जो कि यांडूब की संधि के साथ युद्ध समाप्त हुआ था। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध जो हुआ था वो आपका 1845 से, सॉरी अठारह सौ उनचालीस से 1842 तक चला था। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध जो था वो आपका 1845 से 1846 तक चला था, जो कि अंग्रेजों और सिखों के बीच हुआ था, जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई थी। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध जो था, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध जो, जो माना जाता है, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, सिख युद्ध ये 1848 से अठारह सौ उनपचास के बीच हुआ था। अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ उनपचास के बीच युद्ध हुआ था, जिसमें तीन युद्ध लड़े गए थे। तीन युद्ध यहाँ पे लड़े गए थे, जिसमें रामनगर का युद्ध जो था, जो कि 16 नवंबर अठारह सौ अड़तालीस को लड़ा गया था। फिर इसके बाद चिलियावाला का युद्ध आता है 13 नवंबर अठारह सौ उनपचास को, और तीसरा युद्ध जो आता है वो आता है गुजरात का युद्ध जो आता है, जो कि 12 मार्च अठारह सौ पचास को हुआ था। ठीक है, इसके बाद जो तीसरे जो युद्ध होता है, यानी कि जो द्वितीय आंग्ल वर्मा युद्ध जो था, ठीक है, तो द्वितीय आंग्ल वर्मा युद्ध जो था ये भी अंग्रेजों और वर्मा के साथ ये युद्ध हुआ था। ठीक है, तो ये था आपके पास जो इम्पोर्टेंट जो युद्ध जो थे जहाँ से क्वेश्चंस आपके पास बनकर आते हैं उसके बारे में इम्पोर्टेंट जो मैंने यहाँ पे रखने की कोशिश की हुई है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। मिलता हूँ जल्दी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।